Hello students, welcome to Global Online. So NTA UGC NET re examination की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड informative video मैं लेकर आई हूँ, जिसमें हम बात करेंगे कि आप सभी स्टूडेंट्स के एडमिट कार्ड्स एनटीए कब जारी करेगा और जो भी इंफॉर्मेशन आज के वीडियो में रहेगी ये सारी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है। एनटीए ने खुद अपने एक नोटिस में ये इंफॉर्मेशन जारी की है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप इस डिस्कशन में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। सो स्टूडेंट्स, आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहती हूँ कि देखिए अभी तो श्योर है कि पेपर हमारा होना ही है। Paper 1 की तैयारी में अगर आपको किसी भी यूनिट में कमी लग रही है तो आप लोगों को हेल्प करने के लिए एक यूनिट वाइज एमसीक्यू सीरीज हम लेकर आए हैं, जहां पर examination की डिफिकल्टी लेवल और अपडेटेड पैटर्न के हिसाब से MCQs and most repeated PYQs हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं। एज इट इज क्वेश्चन जरूर आपको पेपर में देखने को मिलेंगे एंड सबसे खास बात इस सीरीज की ये है कि हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन भी दी जाएगी, ताकि अगर कहीं भी अब आपके कॉन्सेप्ट अभी तक क्लियर नहीं है तो वो भी आपके साथ में क्लियर होते रहे। आप सभी गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके इसकी पूरी जानकारी भी ले सकते हो। सो स्टूडेंट्स, इसी के साथ अब डिस्कशन पर बढ़ते हैं और हम आ चुके हैं एनटीए ugc net की ऑफिशियल वेबसाइट पर। आप सबने देखा होगा कि लास्ट नोटिस जो है एनटीए का वो 14 तारीख को आया था, जिसमें उन्होंने जो भी बाकी के सब्जेक्ट्स हैं 4 सितंबर तक जिन बच्चों का पेपर है उन सभी के सिटी इंटीमेशन उन लोगों को अलॉट कर दिए हैं। यानी कि अब 100% स्टूडेंट्स को पता चल चुका है कि कौन सी सिटी में उनका पेपर होने वाला है। और इसी नोटिस में एनटीए ने ये क्लियर बताया है कि कब एडमिट कार्ड आएंगे। सो ये देखिए स्टूडेंट्स, 28, 29, 30 के स्टूडेंट्स को और 2, 3 और 4 सितंबर वाले स्टूडेंट्स को उनकी सिटी पता चल चुकी है। और इस नोटिस में लिखा है क्लियरली कि ये आपका एडमिट कार्ड नहीं है and the admit card of UGC NET June 2024 shall be issued later. अब यहाँ पर आप बोलोगे कि मैम इसमें लेटर बोला है तो कब एग्जैक्टली कब एडमिट कार्ड जारी होंगे। सो प्रीवियस ईयर examination के अगर हम हिसाब से चले कि एनटीए कैसे काम करता है, तो हमेशा क्या होता है स्टूडेंट्स, जिस दिन आपका examination है उससे लगभग 4 से 5 दिन पहले आप लोगों के एडमिट कार्ड जारी हो जाते हैं। अब जैसे कि आपको पता है कि 21 अगस्त से examination स्टार्ट होने वाले हैं, तो जिन भी स्टूडेंट का एग्जाम 21 अगस्त, 21, 22 और 23 को है, क्योंकि इन लोगों का नोटिस एक साथ आया था तो अभी भी एक साथ ही इनके एडमिट कार्ड जारी होंगे। तो इन स्टूडेंट्स का हम यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आज जैसे 16 तारीख है तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आज रात तक या फिर 17 तारीख यानी कि कल आप लोगों को एडमिट कार्ड आप लोगों को जरूर मिल जाएंगे। एनटीए हमेशा इसी तरीके से काम करता है, तो 21, 22, 23 वाले स्टूडेंट्स के लिए ये इन्फॉर्मेशन है। उसके अलावा जो 24, 25, 26 के आसपास के स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के एडमिट कार्ड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 21, 22 तारीख तक उनको जरूर मिल जाएंगे। तो ऐसे ही रहता है स्टूडेंट्स एनटीए के काम करने का तरीका कि जब भी आपका एग्जाम होगा उससे कुछ दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आएगा। जैसे ये सब स्टूडेंट्स का नोटिस एनटीए ने एक साथ जारी किया है, तो इन लोगों के एडमिट कार्ड भी एक साथ ही जारी होंगे, ठीक है। सो आप लोग उस अकॉर्डिंग लगे रहिए, जैसे भी एडमिट कार्ड आते हैं, ठीक है, कैसे उसको डाउनलोड करना है, जैसे उसका नोटिस आता है, मैं आप लोगों के साथ लाइव आऊंगी और मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आसानी से आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब आप सब इन सब इन सब चीज़ों के अलावा अपनी तैयारी पर ज़्यादा ध्यान दें। एंड जैसे कि मैंने बताया है, Paper 1 हमेशा हार्ड वर्क नहीं मांगता। Paper 1 में आपको करना होता है स्मार्ट वर्क, जिसकी हेल्प से स्टूडेंट्स आप लोग आसानी से 100 में से 80 प्लस भी स्कोर कर सकते हो। तो ये रिवीजन सीरीज इंपॉर्टेंट है। कोई भी यूनिट अगर आपकी अभी तक आपने पढ़ी नहीं है और आप चाहते हो कि सिर्फ उस एक ही यूनिट की PDF आप लें, तो वो यूनिट की PDF भी आप ले सकते हो। आपको सिर्फ ये नंबर है व्हाट्सएप पे, आपको सिर्फ और सिर्फ इसके साथ इस नंबर पर जाकर के कॉन्टैक्ट करना है। ओके, सो इसी के साथ फिर डिस्कशन को एंड करते हैं। Thank you so much everyone and I wish you all the very best.